हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स जैसे कि आप जानते हो KVS का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है वेबसाइट पर और जिसे देख करके बहुत सारे स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हुए हैं। क्यों? क्योंकि उसमें जो है CTET appearing वाले लोगों को बाहर कर दिया गया है। इसी पर हमें बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज कर रहे हैं कि मैम कुछ करो, इसमें आप कुछ भी बताओ हमें कि हम क्या कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग इसी चीज पॉइंट को जो है डिस्कस करेंगे कि अगर क्या कुछ किया जा सकता है या फिर कुछ हो सकता है या नहीं। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। चलिए सबसे पहले तो बात करते हैं कि KVS में से CTET appearing को जो बाहर किया गया वो सही है या गलत है। देखो, कई मायनों में अगर हम देखते हैं तो बहुत ही गलत जा रहा है, क्योंकि सीटेट जो है जुलाई में कंडक्ट नहीं किया गया, जिसकी वजह से बहुत सारे कैंडिडेट जो है बैठे रहे और उनको उनको जो है सर्टिफिकेट सीटेट की नहीं मिली। तो ये गलती तो स्टूडेंट की है नहीं। फिर ये आ, सिर्फ और सिर्फ दिसंबर में जो है कंडक्ट करवाया जा रहा है, तो ऑफकोर्स अगर आप दिसंबर में कंडक्ट करवा रहे हो तो जो सीटेट आपको एक साल में दो बार लेने की बात हो रही थी होती थी, तो वो एक ही बार हो रहा है, तो आपको अपीयरिंग में रखना चाहिए इस पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट ये आ रहा है कि KVS की वैकेंसीज इतने दिनों के बाद निकली है और अभी जो भी लोग सीटेट क्लियर करेंगे उन लोगों के क्लियर करने के बाद उनकी ये अपॉर्चुनिटी ख़त्म हो जाएगी, KVS का फॉर्म फिलअप हो जाएगा, सब हो जाएगा, तो उनको फिर से बहुत दिनों तक वेट करनी पड़ेगी, क्योंकि इतनी जल्दी तो फिर वैकेंसी आने से रही। तो ये सारे पॉइंट्स को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि सीटेट को जो है अपीयरिंग वाले जो एग्ज़ाम अभी देने वाले हैं उन लोगों को भी KVS को अलाउ करना चाहिए। अब बात करते हैं, आप लोग जो हमें मैसेज कर रहे हो, आप मैसेज देख सकते हो क्लियरली, आप लोगों का जो है उसमें सैडनेस और डिसअपॉइंटमेंट सब कुछ दिख रहा है। मैं बोलूँगी उन लोगों से जिनको आप बहुत ज़्यादा आप बोलो तो प्रेज़ करते हो या उनमें ट्रस्ट करते हो, उन लोगों के हाथ में ये है कि उन लोगों की पहुंच जो है बहुत जगहों पे, बहुत सारे हमारे ऐसे यूट्यूबर टीचर्स हैं जो बहुत अच्छे हैं, उन लोगों की पहुंच है तो वो लोग चाहे तो कुछ कर सकते हैं। जहाँ तक बात है कि एफर्ट डालने की, तो एफर्ट सिर्फ आप आप ये कर सकते हो कि ट्विटर पे जो है वो ट्रेंड करो, ट्वीट करो, वहाँ तक पहुँचाओ, और साथ ही साथ अपने उन टीचर्स को ज़रूर बोलो जिनके हाथ में है, लेकिन वो ऐसा कुछ कर तो रहे नहीं हैं, वो सिर्फ आ रहे नोटिफिक नोटिफिकेशन को रीड कर रहे हैं, और फिर अगर आप उनसे क्वेश्चन कर रहे हो कि सर इसमें कुछ किया जा सकता है, मैम इसमें कुछ किया जा सकता है, तो वो लोग एकदम साइड हो जा रहे हैं, क्योंकि इसमें वो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना नहीं चाहते हैं। तो देखो, मैं अगर आप लोग बोलोगे कि आ, क्या हम इसमें कुछ कर सकते हैं, तो अकेले कोई भी बंदा या बंदी इसमें कुछ नहीं कर सकता है जब तक कि साथ में ना आए। तो अगर यूनिटी के साथ आओगे, आप आओगे, जिनकी पहुंच है वो आएंगे, सभी लोग मिल करके करेंगे, तो ऑफकोर्स बहुत सारे रूल चेंज हुए हैं, तो ये क्या है, ये भी पॉसिबल है।
लेकिन इसके लिए सबकी साथ की ज़रूरत है। तो आपके जो भी आप मानते हो, जिन भी टीचर्स को जिनकी पहुंच है, जो बार बार बोलते रहते हैं कि हमारी पहुंच यहाँ है या वहाँ है, उनको बोलो कि अपनी पहुंच का थोड़ा सा यूज़ करें, थोड़े से आपकी भलाई के लिए यूज़ करें, जो कि अच्छा रहेगा। तो ये चीज़ें हैं। और बाकी आप लोग यही कर सकते हो कि ट्विटर पे ट्रेंड करवाओ कि KVS में जो है CTET appearing वाले को लिया जाए। बस ये सब हम करके देखते हैं, अगर कुछ होता है तो हम अपनी तरफ से भी पूरा एफर्ट करेंगे कि आप लोगों को जो है KVS में रखा जाए, क्योंकि ये जो हो रहा है वो गलत ही लग रहा है। सो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जितना एफर्ट हो सकता है हम ज़रूर डालेंगे और आप लोग भी अपनी तरफ से पूरी से पूरी कोशिश कीजिए। फिर मिलूंगी, till then have a nice.